पेट्रोल और डीजल की बढ़ती कीमतों पर विपक्ष के हमले से बशने के लिए आज सरकार ने एक पैसा घटा कर लोगों के साथ मजाक किया साथ पैसे की कटोती कर जनता को राहत देने वाली सरकार ने बाद में उसे एक पैसा कर जनता के जले पर नमक छड़कने का काम किया सरकार के इसी भद्य मजाक पर कॉंग्रिस ने हमला बोला है इसके खिलाफ कॉंग्रिसी कारेकरताओं ने कई जगा प्रतशन किया इसके साथ ही कॉंग्रेस सद्यक्ष राहुल गांधी ने भी फ्यूल चैलेंज की याद दिलाते हुए कहा कि ये चुनोती का जवाब नहीं है कॉंग्रेस सद्यक्ष राहुल गांधी ने फिटनेस चैलेंज के बदले पीम मोधी को फ्यूल चैलेंज दिया था उन्होंने ट्वेट किया था कि DRPM ये देखकर खुशी हुई कि आपने विराट कोहली का फिटनेस चैलेंज स्विकार किया यहां मेरी ओर से भी एक चैलेंज है आप तेल की कीमतों को कम करें नहीं तो कॉंग्रेस देश भर में प्रदशन करेगी और आपको ऐसा करने को मजबूर करेगी मैं आपके जवाब का इंतजार कर रहा हूँ आज जब सरकार ने केवल एक पैसे की कटोती की तो राहुन ने अपना चैलेंज याद दिलाते वे पिया मोधी पर तंज कसा उन्होंने ट्वीट पर लिखा कि प्रिये प्रधान मंतरी आपने आज पैट्रोल और डीजल की कीमत एक पैसे घटा दी है एक पैसा अगर ये मज़ाग बनाने का विचार है तो ये बचकाना और हलका है आपको बता दे कि आज सरकार ने पैट्रोल की कीमतों में महज़ एक पैसे की कटोती की है पहले 60 पैसे की कटोती की गई थी लेकिन दो पहर होते ही इंडियन आईल का बयान आया की प्रिन्टिंग में गल्ती हो गई है पैसे की हुई है सोलह दिन बाद जब पेट्रोल के दामों में सरकार ने केवल एक पैसे की कटोती कर जनता के जखमों पर नमक छड़का तो कॉंग्रेस सद्यक्ष राहूल गांधी के साथ कारीकरताओं ने बीजेपी के खिलाफ मोर्चा खूल दिया और कई जगा प्रदर्शन भी किया डिवी लाइब की रपोर्ट